कहानी के स्टार्टिंग में हमें दो बंदे दिखाए जाते हैं, जिसमें यहाँ पे जो किंग नाम का बंदा होता है ये बोलता है कि जो शिन है वो जो है मेरी है, तुम उसका पीछा छोड़ दो। तभी लिंग बोलता है कि मैं ऐसा कुछ भी नहीं करने वाला, क्योंकि यहाँ पे जो शिन है वो जो है मुझसे प्यार करती है, ना कि तुमसे प्यार करती है, इसलिए तुम उसका पीछा छोड़ दो और वो जो है मुझसे ही शादी करना चाहती है। अब ये सुन के यहाँ पे जो किंग होता है वो गुस्सा हो जाता है और ये दोनों आपस में फाइटिंग करना स्टार्ट कर देते हैं।
है।
यहाँ पे जो लिंग होता है वो जो है किंग को एक घूसा मारता है, किंग जो होता है नीचे गिर जाता है और ये बोलता है कि मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। और ये बोलने के बाद किंग जो होता है फिर से उठ के खड़ा हो जाता है और ये लड़ाई करने के लिए तैयार हो जाता है। तभी यहाँ पे ये दो बंदों को बुला लेता है और वो बंदे यहाँ पे जो लिंग होता है उसे जो है पकड़ लेते हैं। यहाँ पे लिंग को पकड़ने के बाद ये लोग कहते कि अब हम इसे छोड़ेंगे नहीं। तभी यहाँ पे जो किंग होता है वो लिंग का जो गेट होता है उसे जो है निकालना स्टार्ट कर देता है और गेट और फिर सीन चेंज होता है और फिर हमें यहाँ पे शिन दिखाया जाता है जिसे दो सैनिक यहाँ पे लाके फेंक देते हैं और ये बोलते हैं कि इस बंदे का जो गेट है वो निकल चुका है, अब ये किसी काम का नहीं है, बिना गेट के इसकी जो है कोई इज्जत भी नहीं होगी, यहाँ पे कोई भी इसको जो है नहीं पूछेगा और ये बात कल पूरे शहर में पता चल जाएगी और यहाँ पे जो ये लिंग है इसे जो है मरना अच्छा लगेगा जीने के बजाय।
और
यहाँ पे जो लिंग होता है वो जो है बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है और ये जो है चलने की कोशिश करता है लेकिन अब ये चल भी नहीं पा रहा होता है। तभी इसके सामने जो शीन होती है वो आ जाती है। तो यहाँ पे लिंग बोलता है कि आखिरकार अब तुम क्या लेने आई हो, मुझे पता कि तुमने ही मुझे जानबूझ के यहाँ पे जो है पहाड़ों के अंदर भेजा था। जिसपे शिंग बोलती कि देखो यहाँ पे जो किंग की फैमिली है वो जो है तुम्हारी फैमिली से ज्यादा पावरफुल है, अगर मैं उसके आगे नहीं झुकती तो वो जो है मेरी फैमिली को खत्म कर देते। तभी यहाँ पे लिंग बोलता है कि आखिरकार तुमने ऐसा क्यों किया, तुम तो मेरी लाइफ पार्टनर बनने वाली थी लेकिन तब भी तुमने जो है मुझे धोखा दिया। जिसपे शिन बोलती कि देखो तुम्हारी जो फैमिली है वो हमेशा किंग फैमिली के आगे झुकी रहती है और मुझे भी ऐसा करना पड़ा वरना वो मेरी फैमिली को खत्म कर देते और इसमें जो है मेरी कोई गलती नहीं है। यहाँ पे तुमने ही अपने गेट को ओपन कर लिया और सभी लोगों का ध्यान तुम्हारे ऊपर चला गया और सभी लोग तुमको मारने के लिए यहाँ पे जो है तैयार हो गए। आखिर तुम ही सोचो कि एक बंदे के पास गेट है तो यहाँ पे सही बंदे उस गेट को छीनना तो चाहेंगे ही ना, इसमें सिर्फ तुम्हारी गलती है। जिस पे लिंग बोलता है कि हाँ ये मेरी गलती है कि मैंने तुम्हारे ऊपर आंख बंद करके भरोसा कर लिया, मैंने ये देखा ही नहीं कि तुम मुझे धोखा दोगी। जिस पे सिंह बोलती कि मुझे ये करना पड़ा वरना वो लोग मेरी फैमिली को मार डालते, इसलिए मुझे माफ कर देना और ये यहाँ से चली जाती है। तभी यहाँ पे लिंग गुस्से में बोलते कि ठीक है भाग जाओ यहाँ से, अगर मुझे मरना होगा तो मैं मर जाऊंगा, अगर मेरी मौत यहीं पे लिखी है तो मैं यहीं पे मरूंगा, भागो यहाँ से। यहीं पे शिन भी जो है यहाँ से चली जाती है। फिर नेक्स्ट सीन में यहाँ पे जो लिंग होता है वो बहुत ज्यादा टूट चुका होता है और वो जो है नीचे गिर जाता है। तभी यहाँ पे लिंग के ऊपर जो बिजली है वो गिर जाती है और एकदम से इसके अंदर से नाइन जो पावर है वो निकल जाती है। फिर नेक्स्ट सीन में लिंग की आंखें खुलती हैं और ये बोलता है क्या मैं अभी तक जिंदा हूँ, और इसे जो है यहाँ पे कोई कमजोरी फील नहीं हो रही होती, लेकिन एकदम से इसके सर में दर्द होता है और इसके सामने इसकी नौ की नौ जिंदगियां इसके सामने आ जाती हैं। और लिंग कहता है कि मैं समझ गया आखिरकार ये क्या हो रहा है, मैंने अपनी नौवीं जिंदगी में अपनी जो सारी जिंदगी है उसे जो स्टोर कर दिया था उनकी यादों को मैंने अपने पास रखा था और मुझे लगता है कि मेरी जो शील है वो जो है टूट चुकी है, यानी कि सारी जो पावर है वो दोबारा से मेरे पास आ चुकी है, मेरी नौ की नौ ज़िंदगी की, और ये जो है मेरी दसवीं ज़िंदगी है। लेकिन यहाँ पे मुझे ये पता चल चुका है कि मैं जौन सी चाहूँ वो पावर जो है यहाँ पे इस्तेमाल कर सकता हूँ मेरी किसी भी ज़िंदगी से निकाल के। ये कहता है कि मेरी आखिरी ज़िंदगी में मेरा जो स्पिरिचुअल है वो जो पूरा होने वाला था, लेकिन एकदम से किसी बंदे की आने की वजह से मेरा स्पिरिचुअल पूरा नहीं हो पाया। लेकिन इस ज़िंदगी में अब वो स्पिरिचुअल पूरा हो जाएगा। अब मैं उन बंदों को नहीं छोड़ूंगा जिन बंदों ने मुझे जो है यहाँ पे मारने की कोशिश करी है। मैं उन सभी को अब जो है सबक सिखा दूंगा। अब मैं देखता हूँ कि आखिरकार मुझे कौन रोक सकता है। तभी हम देखते कि इसका एक भाई यहाँ पे इसके लिए ताबूत लेके आ रहा होता है, क्योंकि इनको लगता है कि अब ये मर चुका है। जिसके बाद ये अंदर जाता है और यहीं पे देखते है कि लिंग जो है लेटा हुआ है और ये लिंग के आगे बहुत ज़्यादा रोने लग जाता है। ये बोलता है कि मेरे भाई अभी तुम क्यों मर गए, मुझे तो अभी तुम्हारे साथ बहुत ज़्यादा खेलना था। तुम्हें याद ही हो कि हम लोग बचपन में यहाँ पे जो आम है वो जो है चुराया करते थे और तुम यहाँ पे मुझे छोड़ के चले गए, आखिरकार ऐसा क्यों किया तुमने? अब तुम्हारे जाने के बाद आखिरकार मेरा क्या होगा? और ये जो है बहुत ज़्यादा ही यहाँ पे जो है रोना स्टार्ट कर देता है, लेकिन एकदम से लिंग जो है उठ के खड़ा हो जाता है और ये डर जाता है और छुप जाता है और ये डरते हुए बोलता है कि मेरे भाई मैंने तुम्हारे लिए कितना कुछ किया, लेकिन तुम मुझे भूत बन के डरा रहे हो, आखिरकार तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, मुझे क्यों डरा रहे हो? तभी यहाँ पे लिंग बोलता है क्या तुम्हें सही में लगता है कि मैं कोई भूत हूँ? और ये जैस के पास आ जाता है। यहाँ पे ये बंदा बहुत ज़्यादा डर जाता है, लेकिन डरते हुए यहाँ पे ये लिंग को छूता है और इसे जो पूरा यकीन हो जाता है कि यहाँ पे ये जो भूत नहीं है, ये सही में जिंदा है। जिसके बाद इसका भाई बोलता है कि तुम सही में जिंदा हो, जिस पे यहाँ पे लिंग बोलता है क्या तुम्हें लगता है कि मुझे मर जाना चाहिए था? तो इसका भाई बोलता है कि आखिरकार आखिरकार मैं तुम्हारे बारे में ऐसा क्यों सोचूंगा, मैं तो चाहता हूँ कि तुम जिंदा रहो और यहाँ पे मेरे साथ रहो। तो लिंग बोलता है कि बताओ मेरी गैर हाजिरी के बीच में यहाँ पे क्या क्या हुआ है। जिस पे इसका दोस्त बोलता है कि यहाँ पे जो शीन की फैमिली है उसने इंतजाम लगाया है कि यहाँ पे तुमने जो उनकी बेटी को छेड़ा है और जिसकी वजह से उन्होंने अपनी जो एंगेजमेंट है वो जो है तुमसे तोड़ दी है, और साथ ही जो किंग की फैमिली है उन्होंने इंतजाम लगाया है कि यहाँ पे तुमने जो उसे मारने की कोशिश की है, जिसकी वजह से तुम्हारा जो गेट है वो जो है छीन लिया गया है और ये जो है तुम्हें सजा मिली है। अब ये सारी बातें सुन के यहाँ पे लिंग समझ जाता है कि यहाँ पे शिन और किंग की फैमिली पहले से ही साथ में थी। फिर लिंग बोलते कि तुम मुझे ये बताओ कि मेरे जो फादर है वो कहाँ पे है, जिसपे इसका भाई बोलता है कि तुम्हारे फादर अभी जो है मीटिंग में है और यहाँ पे जो एल्डर्स है उन्होंने उनके ऊपर इंतजाम लगाया है कि तुम्हारे बेटे ने यहाँ पे शीन को जो है छेड़ा है, इसलिए हम तुम्हारे को राजगद्दी से हटा रहे हैं और साथ में तुम्हें दस मिलियन जो कॉइन है वो भी जो है देने होंगे। ये सुन के लिंग कहता है कि मुझे जल्दी से उनके पास जाना होगा और ये जो उनके पास जा रहा होता है। तभी आगे चलते हुए लिंग को अपनी जो है बहन दिखाई देती है जो यहाँ पे बहुत ज्यादा दुखी हो। तभी लिंग का भाई यहाँ पे आ जाता है और ये बोलता है कि बहन बताओ आखिरकार तुम दुखी क्यों हो, अगर तुम्हें किसी ने परेशान किया है तो मुझे बताओ, मैं उसे छोड़ूंगा नहीं। तभी इस लड़की की माँ यानी लिंग की आंटी आ जाती है और ये बोलती कि सारी गलती लिंग की है क्योंकि इसने यहाँ पे जो शियान फैमिली है उसे जो है परेशान किया और साथ ही इसने लड़ाई के दौरान अपने जो गेट है उसे भी जो है खो दिया है, जिसकी वजह से शियान फैमिली ने यहाँ पे जो रिश्ता है वो जो है तोड़ दिया है।
अब ये सुनने के बाद इसके भाई को जो है गुस्सा आ जाता है और ये बोलता है कि आखिरकार वो लोग रिश्ता कैसे तोड़ सकते हैं। श्यान फैमिली तो हमारी फैमिली से कितनी नीची जाति की है, लेकिन फिर भी हमने उसके यहाँ रिश्ता किया। और यहाँ तक कि उनका बेटा श्यान, उसको भी यहाँ पे जो हमारी बहन है वो जो पसंद थी, तो आखिरकार वो रिश्ता कैसे तोड़ सकते हैं। तभी यहाँ पे जो शिन होता है वो आ जाता है और ये बोलता है कि आखिरकार मैं तुम्हारे साथ जो रिश्ता है वो तोड़ू क्यों ना। तभी यहाँ पे जो लड़की होती है ये बोलती है कि तुमने रिश्ता तोड़ दिया तो यहाँ पे दूर रहो, जिसपे शिन बोलता है कि मैं रिश्ता नहीं तोड़, लेकिन तुम्हारे भाई ने इतने बड़े बेवकूफ़ी का काम किया है तो मुझे रिश्ता तोड़ना पड़ा। अब तो इसके पास गेट भी नहीं है, तो अब इसकी कोई वैल्यू भी नहीं है। तभी यहाँ पे शियान होता है, ये बोलता है कि तुम मुझे ये बताओगे कि आखिरकार गेट जाने के बाद कैसा लगता है, क्योंकि मेरे पास तो यहाँ पे पावर है लेकिन तुम्हारे पास पावर नहीं है। लिंग बोलते कि तुम अपनी बकवास बंद करो और यहाँ से निकल जाओ। शियान बोलते कि तुम अपनी बकवास बंद करो, तुम्हारे पास पावर नहीं है तो तुम एक फालतू कुत्ते हो, आओ और मेरे पास यहाँ पे जो घुटने पे बैठ जाओ और तुम जो है मेरे कुत्ते हो और तुम यहाँ पे अब कुछ नहीं कर सकते क्योंकि तुम्हारे पास कोई पावर नहीं है। ये सुनते ही लियांग गुस्से में आ जाता है और ये बोलते कि तुम बहुत ज्यादा बोल रहे हो। तभी यहाँ पे शियान बोलता है कि देखो तुम्हारे पास कोई पावर नहीं है और तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते क्योंकि यहाँ पे किंग फैमिली और शियान फैमिली अभी तक जो है साथ में है। और जिसके बाद हम देखते कि जो शियान होता है वो जो यहाँ पे लिंग के ऊपर हमला करता है, लेकिन लिंग बड़े आराम से उसके हमले को डोज कर देता है और उसे साइड में कर देता है। अब ये देख के सभी बंदे बहुत ज्यादा शौक में आ जाते हैं। तभी शियान बोलते कि जल्दी करो और उसे जो है खत्म कर दो। तो उसके सोल्जर यहाँ पे लिंग के ऊपर हमला करते हैं, लेकिन लिंग उनको जो है बड़े आराम से जो है साइड में कर देता है। ये देख के सारे बंदे बहुत ज्यादा ही शौक में आ जाते हैं कि आखिरकार लिंग की पावर इतनी कैसे बढ़ गई। फिर लिंग यहाँ पे शियान को जो है पकड़ लेता है और ये बोलता है कि तुम जो है बहुत ज्यादा बकवास कर रहे थे, अब बोलो तुम क्या कहना चाहोगे। फिर शियान बोलते कि देखो तुम जो है बहुत ज्यादा पंगा ले रहे हो। तभी यहाँ पे लिंग जो होता है उसकी पावर को यहाँ से जो है छीन लेता है और उसे जो है फेंक देता है। फिर लिंग बोलता है कि अब इसका काम तमाम हो गया, हमें जो है यहाँ से चलना चाहिए, मुझे मेरे फादर से भी मिलना है और मुझे वहाँ पे जो प्रॉब्लम है उनको भी जो है ठीक करना है। फिर लियांग और उसका भाई यहाँ पे जो है जा रहे होते हैं। तभी लियांग का भाई बोलता है कि तुम्हारी तो पावर कुछ ज्यादा ही बढ़ गई है, जिसपे लियांग बोलते हैं कि हाँ ऐसा हो सकता है, लेकिन मुझे इसके बारे में ज्यादा कुछ नहीं पता। नेक्स्ट सीन में हम लिंग के फादर और बाकी एल्डर्स को देखते हैं। यहाँ पे जो एल्डर्स होते हैं ये बोल रहे होते हैं कि आपके बेटे ने जो शीन है उसे जो है छेड़ा है। अब शीन की फैमिली यहाँ पे जो है हर्जाना मांग रही है, तो 10 मिलियन कॉइन है, तो बताओ आखिरकार हमें क्या करना चाहिए।
तभी
यहाँ पे जो लिंग होता है वो आ जाता है और ये बोलता है कि सभी एल्डर्स को नमस्ते, लेकिन यहाँ पे आप लोग जो कह रहे हो ये जो है गलत है, मैंने उसे नहीं छेड़ा, उसने उल्टा मुझे जो है जंगल में भेजा था। शीन और यहाँ पे जो किंग की फैमिली है वो जो है मिली हुई है, उन लोगों ने मुझे जानबूझ के जंगल के अंदर भेजा और मेरा जो गेट है उसे जो है छीन लिया। तभी यहाँ पे एक बंदा बोलते कि मुझे पता है कि तुम झूठ बोल रहे हो, आखिरकार यहाँ पे किंग फैमिली को तुम्हारा गेट छीनने की क्या जरूरत है, वो तो तुमसे कुछ ज्यादा स्ट्रांग है, तुम ऐसा इसलिए कह रहे हो ताकि तुम्हारा जो गेट है वो जो है तुम्हें मिल जाए। तभी यहाँ पे लिंग के फादर कहते कि आप यहाँ पे जो है लिंग को बचपन से जानते हैं, लेकिन फिर भी आपको जो है लिंग के ऊपर बिल्कुल भरोसा नहीं है। देखने से ऐसा लगता है कि जैसे आप खुद भी यहाँ पे जो किंग फैमिली है उसके साथ में हैं। तो ये बोलता है कि ऐसी कोई बात नहीं है।
अगर हम इस मामले को यहाँ पे छोड़ भी दे तभी इसने शियान फैमिली के साथ अभी भी जो है पंगा लिया है, हमें यहाँ पे उसका कुछ ना कुछ तो करना ही होगा। तभी यहाँ पे लिंग के फादर कहते कि आप उसकी चिंता मत लीजिए, मुझे पता है कि मेरे बेटे ने यहाँ पे शियान फैमिली के जो बेटे हैं उसको मारा है, लेकिन अगर वो लोग यहाँ पे मुआवजा लेने आएंगे तो हम लोग यहाँ पे जय समझ लेंगे कि हमें क्या करना है। तभी लिंग बोलता कि वैसे भी जो शेन यान है उसने मेरे ऊपर पहले हमला किया था और उसने मुझे जान से मारने की कोशिश करी थी, इसलिए मैंने उसका जो कल्टीवेशन है उसे जो है यहाँ पे डिस्ट्रॉय कर दिया। ये सुनने के बाद जो एल्डर है ये बोलता है कि आखिरकार तुमने ऐसा क्यों किया, अगर उसने तुम्हें जान से मारने की कोशिश भी करी थी तो तुम्हें उसे सिर्फ सबक सिखाना चाहिए था, तुम्हें उसका जो कल्टीवेशन है उसे जो डिस्ट्रॉय नहीं करना चाहिए था, क्योंकि यहाँ पे कल्टीवेशन डिस्ट्रॉय होने में और मरने में ज़्यादा कुछ फर्क नहीं है। अब तुम्हारी इस हरकत की वजह से यहाँ पे हमारे जो दुश्मन है वो जो है और भैया बढ़ गए हैं, वो तीनों फैमिली हमें जो है खत्म कर सकती है, तुम्हें पता नहीं क्या? अगर वो तीनों फैमिली चाहे तो वो हमारे ऊपर मिलके हमला कर सकती है, अगर उन लोगों ने मिलके हमला किया तो हम लोग मारे जाएंगे। अब ये सुन के सभी बंदे बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाते हैं और ये बोलते हैं कि लिंग ने बहुत ज़्यादा गलत किया। तभी लिंग बोलते हैं कि वैसे आप जो यहाँ पे हमारे दुश्मन की जो चालें हैं उनके बारे में कुछ ज़्यादा ही जानते हैं, इस तरह तो आप हमारी जो यहाँ पे मोटिवेशन है उसे जो है ख़त्म कर रहे हैं, लेकिन फिर भी आप चिंता मत कीजिए, अगर वो लोग यहाँ पे आए तो मैं सब कुछ अकेले संभाल लूँगा। तभी एक सोल्जर यहाँ पे आता है और ये बोलता है कि शियांग की जो फैमिली है वो यहाँ पे आई है और साथ ही बाकी जो फैमिली है वो भी यहाँ पे आई है। तो यहाँ पे लिंग बोलता है ये तो काफ़ी अच्छी बात है, मैं जाके उनसे जो है निपट लेता हूँ, और ये जो है चला जाता है। तभी लिंग के फादर कहते कि आप लोग चिंता मत लीजिए, अगर यहाँ पे कुछ हुआ तो मैं समझ लूँगा और यहाँ पे सेना को जो है तैयार किया जाए। और मैं आप लोगों को बता दूं कि जो लिंग है वो हमारी फैमिली का हिस्सा है, अगर आप लोगों ने कुछ किया तो मैं छोड़ूंगा नहीं आप लोगों को। लिंग के फादर जाने के बाद यहाँ पे ये बंदे बोलते कि आखिरकार हमें क्या करना चाहिए। तो जो मेन एल्डर होता है ये बोलता है कि तुम लोग चिंता मत लो, हम लोग अपने दुश्मन पार्टी का साथ देंगे और यहाँ पे लिंग के फादर को गद्दी से हटा देंगे। और जिसके बाद हम तीनों की जो फैमिली है वही जो है यहाँ पे गद्दी के ऊपर जो है राज करेगी। तो ये सभी जो है काफ़ी खुश हो जाते हैं और ये कहते हैं कि आपका प्लान बहुत ज़्यादा ही अच्छा है। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते कि यहाँ पे शिन की फैमिली और शियांग की फैमिली और जो किंग फैमिली है वो भी जो है आ चुके होते हैं और बाकी जो गांव वाले हैं वो भी यहाँ पे आ चुका होता है और यहीं पे जो लिंग है वो आ चुका होता है और ये बोलते हैं कि बताइए आप लोगों को मुझसे क्या चाहिए। तभी ये शियान फैमिली का बंदा होता है ये जो है बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाता है और ये बोलता है कि तुमने मेरे बेटे की जान लेने की कोशिश करी है, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, तुम्हें इसका मुआवजा चुकाना होगा। तभी यहाँ पे लिंग के जो फादर है वो आ जाते हैं और ये बोलते कि देखो तुम्हारे बेटे ने पहले मेरे बेटे को जान से मारने की कोशिश करी थी, इसलिए मेरे बेटे ने तुम्हारे बेटे के ऊपर हमला किया और तुम्हें तो यहाँ पे आना भी नहीं चाहिए था, तुम्हें अपनी जो गलती है उसे जो है सुधारना चाहिए था।
तो यहाँ पे शियान के फादर बोलते कि देखो इसमें मेरे बेटे की कोई गलती नहीं, वो तो चुपचाप से यहाँ पे जो रिश्ता है उसी को तोड़ने के लिए आया था, लेकिन तुम लोगों ने उसके ऊपर हमला कर दिया और तुम्हें क्या लगता है कि तुम ये सब करके यहाँ पे जो है बच जाओगे और मैं तुम्हें जिंदा छोड़ दूंगा। तो ये सुनने के बाद यहाँ पे लिंग बोलते कि बताइए फिर आप क्या चाहते हैं। तभी शियान फैमिली का जो बंदा होता है ये बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाता है। तभी किंग फैमिली का एक बंदा इसके पास आता है और ये बोलते हैं कि आप शांत हो जाइए, अगर आपने यहाँ पे लिंग फैमिली के साथ लड़ाई की तो इससे जो है हमारा ही नुकसान है, क्योंकि ये भी एक बड़ी पार्टी है। फिर शियान फैमिली का बंदा बोलता है कि ठीक है, यहाँ पे लड़ाई तुम्हारे और मेरे बेटे के बीच में है, इसलिए मैं यहाँ पे तुम्हारी पूरी फैमिली को नहीं घसीटूंगा, लेकिन फिर भी तुम्हारे बेटे को यहाँ पे जो है सबक सिखाना बहुत ज़रूरी है, इसलिए यहाँ पे अब जो है मैच होगा, यहाँ पे तुम्हारा बेटा हम तीनों फैमिली के जो बंदे हैं उनसे जो है लड़ाई करेगा। ये सुन के यहाँ पे लिंग के फादर बोलते कि आखिरकार तुम लोग ऐसा कैसे कर सकते हो, तुम लोग ऐसा बिल्कुल नहीं कर सकते हो। जिसपे ये लोग बोलते कि नहीं, हम लोग तुमसे फाइटिंग करेंगे ही। जिसपे लियांग अपने फादर को बोलते कि फादर आप बिल्कुल चिंता मत लीजिए, मैं यहाँ पे सब कुछ संभाल लूंगा, आप जो है बस शांति से मैच देखिए। फिर शियान फैमिली का जो बंदा होता है वो सबसे पहले अपने जो बंदे हैं उसको भेजता है और ये बंदा कहता है कि मैं इस बच्चे को तो बड़े आराम से हरा दूंगा। और जिसके बाद इन दोनों की जो मैच है वो जो है स्टार्ट हो जाती है। यहीं पे शियान फैमिली का जो बंदा होता है ये कहता है कि बच्चे अगर तुम्हें हार माननी है तो मान लो। लिंग कहता है कि मैं हार नहीं मानने वाला। फिर शियान फैमिली का बंदा हमला कर देता है, लेकिन तभी जो लिंग होता है वो जो है इसके हमले को बड़े आराम से रोक लेता है और यहाँ पे इसके हमले से बच भी जाता है। इसी तरह शियान फैमिली का बंदा लगातार हमला कर रहा होता है, लेकिन लिंग बार बार उसके हमले से बड़े आराम से बच जा रहा होता है। फिर शियान फैमिली का बंदा बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाता है और डायरेक्ट लिंग के ऊपर हमला करता है। फिर लिंग भी उसके ऊपर हमला करता है और शियान फैमिली का बंदा काफी दूर जाके गिरता है। और इसी के साथ जो शियान फैमिली का बंदा होता है वो जो है यहाँ पे हार जाता है। अब ये देख के सभी बंदे बहुत ज्यादा शौक में आ जाते हैं। तभी यहाँ पे जो लिंग होता है ये बोलता है कि तुम्हारा ये बंदा तो बड़े आराम से हार गया, बताओ अगला बंदा कौन है, और ये बड़ा खुश हो रहा होता है। तभी हम देखते हैं कि किंग फैमिली का जो बंदा किंग होता है वो यहाँ पे आ जाता है और ये बोलता है कि तुमने मेरी मंगेतर का बहुत ज्यादा ही मजाक उड़ा रखा है, इसलिए मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। यहाँ पे लियांग बोलता है कि तुम्हारी जो मंगेतर है वो जो है बहुत ज्यादा ही बेकार लड़की है और वो जो है मुझे धोखा दे चुकी है। अब सही बंदे यहाँ पे शिन की बेइज्जती सुन के बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे इनको लगता है कि शिन बहुत ज्यादा सुंदर लड़की है और ये जो उसकी बेइज्जती कर रहा है। और यहाँ पे ये लोग किंग को बोलते कि जल्दी करो और इसे जो है मार डालो। फिर यहाँ पे जो किंग होता है वो कहता है कि तुम लोग चिंता मत लो। फिर किंग अपना जो हमला होता है वो करता है, लेकिन यहाँ पे लिंग को कुछ नहीं होता। फिर किंग अपनी तलवार से फिर से हमला करने आता है। तभी यहाँ पे जो लिंग होता है वो भी अपनी तलवार को बाहर निकाल लेता है, लेकिन ये एक लकड़ी की तलवार होती है। सभी बंदे काफी शौक में आ जाते हैं और ये बोलते हैं क्या किंग को यहाँ पे लकड़ी की तलवार से हराएगा।
तो यहाँ पे लिंग बोलते हैं कि तुम लोग चिंता मत लो, मैं बड़े आराम से इसको हरा दूंगा। यहीं पे जो किंग होता है वो जो होता है अपनी जो पावर है उसे जो है समेट लेता है और वो थाउजेंड सोर्ड का जो है यहाँ पे इस्तेमाल करता है। अब इसकी इतनी पावर को देख के जो यहाँ पे लड़कियाँ होती हैं वो जो है बहुत ज़्यादा खुश हो जाती हैं और ये बोलती किंग तो बहुत ज़्यादा ही अच्छे हैं। तभी यहाँ पे जो लिंग होता है वो भी अपनी पावर को यहाँ पे इस्तेमाल करता है और यहाँ पे किंग की पावर के ऊपर हमला करता है और यहाँ पे हम देखते हैं कि किंग के ऊपर एक तलवार लगती है और यहाँ पे किंग हार जाता है। अब ये सब देख के सभी बंदे बहुत ज़्यादा ही हैरान हो जाते हैं क्योंकि यहाँ पे लिंग ने किंग को हरा दिया है। तभी लिंग का भाई यहाँ पे आ जाता है और ये बोलता है कि तुमने फाइनली यहाँ पे किंग को हरा दिया, वो भी जो है यहाँ पे एक लकड़ी की तलवार से। लिंग बोलता है कि तुम्हारी तलवार काफी स्ट्रॉन्ग थी। तभी हम देखते कि यहाँ पे किंग के बंदे को साइड कर दिया जाता है और किंग का जो पिता होता है वो बहुत ज्यादा दुखी होता है। तभी यहाँ पे शीन के पिता आगे आते हैं और ये बोलते हैं कि लगता है कि तुम्हें कुछ ज्यादा दम है और वो अपने सबसे ताकतवर बंदे को बाहर निकालते हैं। तभी यहाँ पे लिंग के फादर कहते हैं कि आखिरकार तुम ऐसा कैसे कैसे कर सकते हो, तुम्हारा जो बंदा है वो जो है यहाँ पे लिंक से बहुत ज़्यादा ताकतवर है और उसे जो है 20 साल का एक्सपीरियंस है और तुम यहाँ, यहाँ पे ऐसे बंदे को लिंक से जो है लड़ाई करवाने के लिए लेके आए हो। जिसपे शिन का बंदा बोलता है कि यहाँ पे कोई भी किसी से फाइटिंग कर सकता है, अगर तुम्हें डर लग रहा है तो हार मान लो। तो यहाँ पे लिंक कहता है कि मैं हार नहीं मानूंगा, मैं इससे फाइटिंग करूंगा। जिसके बाद लिंक का जो अपोनेंट होता है वो सामने आ जाता है और ये बोलता है कि तुम सही में काफी ज्यादा अच्छे बच्चे हो, लगता है कि मुझे तुम्हें जल्दी हराना होगा। फिर लिंक का अपोनेंट जो होता है यहाँ पे लिंक के ऊपर हमला करना स्टार्ट करता है। लिंक भी जो है उसके हमले से यहाँ पे जो है बड़े आराम से बच रहा होता है। इन दोनों की लड़ाई बहुत ज्यादा ही अच्छी चल रही होती है। सभी बंदों को ये देखने में बहुत ज्यादा ही मजा आ रहा होता है। यहाँ पे जो लिंग होता है वो भी जो इसको बराबर की टक्कर दे रहा होता है। लिंग का अपोनेंट लिंग के ऊपर हमला करता है, लेकिन लिंग बार बार उसके हमले से बच जाता है और उसकी कमजोरी को ढूंढ रहा होता है। फिर उसको उसकी कमजोरी मिल जाती है और ये अपने मन में बोलता है कि मैंने उसकी कमजोरी को अब ढूंढ लिया है, अब मैं इसे बड़े आराम से हरा सकता हूँ। जिसके बाद ये दोनों अपने अपने जो बीस्ट है उसे जो है बाहर निकाल लेते हैं और इन दोनों के बीस्ट आपस में जो है फाइटिंग करते हैं। लेकिन यहाँ पे जो लिंग का बीस्ट होता है वो बहुत ज्यादा पावरफुल होता है और यहाँ पे दुश्मन के पार्टी को हरा देता है और सीधा दुश्मन के बंदे के पास जाता है। यहीं पे बंदे बहुत चौंक जाते हैं क्योंकि यहाँ पे बीस्ट को निकालने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत चाहिए होती है, लेकिन लिंग ने इतनी छोटी उम्र में बीस्ट को निकाल दिया है। सभी बंदे कहते हैं कि आखिरकार ये क्या हो रहा है, हमें तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा। तभी यहाँ पे लिंग का जो बीस्ट होता है वो सीधा यहाँ पे उसके बंदे को पकड़ लेता है और हरा देता है और फाइनली शिन फैमिली का जो बंदा होता है वो भी हार जाता है। तभी यहाँ पे लिंग के फादर कहते हैं कि तुम्हारा जो बंदा है वो भी हार चुका है, अब तुम्हें यहाँ पे मुआवजा देना होगा। यहीं पे शिन फैमिली का बंदा यहाँ पे जो है कहता है कि मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, हम लोग बाद में इसका जो है बदला जरूर लेंगे। लिंग कहता है कि तुम लोग इसके बारे में बाद में सोचना। और तभी यहाँ पे शिन फैमिली का बंदा अपने बंदे को यहाँ पे जो हील कर रहा हो और फिर ये अपने बंदे को उठा के यहाँ से जो ले जाता है। यहाँ पे सही बंदे शौक में आ जाते हैं कितने पावरफुल बंदे को यहाँ पे लिंग ने हरा दिया। अब तीनों फैमिली यहाँ से जो है चली जाती है। यहीं पे लिंग का जो भाई होता है वो कहता है कि लिंग तुमने तो कमाल कर दिया, तुमने यहाँ पे तीनों फैमिली के जो बंदे हैं उनको जो है बड़े आराम से हरा दिया। और यहीं पे सारे बंदे बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं क्योंकि लिंग ने यहाँ पे तीनों फैमिली के बंदे को जो है हरा दिया है। जिसके बाद लिंग कहता है कि मैं अपने भाइयों से मिलने के लिए जा रहा हूँ। फिर लिंग अपने भाइयों से मिलने के लिए यहाँ पे जो है आ जाता है और लिंग कहता है कि मेरा सबसे पहला भाई जो है यहाँ पे बहुत ज़्यादा पावरफुल है और उसे तलवारबाजी करना बहुत ज़्यादा ही अच्छा लगता है, लेकिन मैं दूसरा भाई जो है यहाँ पे वो तलवारबाजी नहीं कर सकता क्योंकि तलवारबाजी करते वक्त उसका जो पैर है वो एकदम से घायल हो गया क्योंकि वो बहुत बड़ी खाई में जो है नीचे गिर गया था। फिर हम लिंग के दूसरे भाई को देखते हैं जो यहाँ पे व्हील चेयर के ऊपर बैठा होता है। तभी जो लिंग है वो उसके पास आ जाता है और ये बोलता है कि बताओ तुम कैसे हो अब। लिंग का भाई बोलता है कि आखिरकार मैं तुम्हें क्या बताऊँ, तुम तो मेरा हाल देख ही सकते हो। तभी यहाँ पे लिंग बोलता है कि मैं चाहता हूँ कि मैं आपके जो पैर है उसे जो है ठीक कर दूँ। लिंग का भाई बोलता है क्या तुम पागल हो, यहाँ पे जो बड़े वैद्य है वो भी मेरे पैर को अभी तक जो है ठीक नहीं कर पाए, आखिरकार तुम मेरे पैर को कैसे ठीक कर सकते हो। और फिलहाल के लिए तुम मेरे पैर की चिंता छोड़ो, तुम यहाँ पे ट्रेनिंग करो और बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग बन जाओ। तभी लिंग कहता है कि वैसे डॉक्टरों ने क्या कहा आपके पैर के बारे में, जिसपे इसका भाई बोलता है कि डॉक्टरों ने कहा कि ये पैर कभी ठीक नहीं होगा और मैं कभी चल नहीं पाऊंगा। लिंग कहता है कि आप ऐसा मत कहिए, आप जरूर चल पाएंगे, मैं आपका इलाज करके रहूंगा। जिसके बाद लिंग यहाँ पे जो उठ के खड़ा हो जाता है और ये अपने बड़े भाई के पास जाता है और साथ ही लिंग जो होता है यहाँ पे अपने मैजिकल पावर का इस्तेमाल करता है और इससे पता चल जाता है कि यहाँ पे इसके भाई को कैसे ठीक करते हैं। ये बोलते हैं कि आपको ठीक करने के लिए हमें जो होली फायर है उसकी जो है जरूरत है। लिंग का भाई बोलते हैं कि होली फायर को ढूंढना बहुत ज़्यादा ही मुश्किल है, जिस पे लिंग बोलते हैं कि एक बार मैं इन प्रॉब्लम से बाहर निकल जाऊं, जिसके बाद मैं आपके लिए जो होली फायर है उसे जो है ढूंढूंगा। जब तक के लिए आप ठीक रहिएगा, आप जो आराम से खाइए पिए और यहाँ पे घूमिए, जब तक मैं यहाँ पे आपके लिए होली फायर का जो है इंतजाम कर दूंगा। यहाँ पे ये कहते हुए लिंग यहाँ से चला जाता है। तभी एक सेवक यहाँ पे जो फल फ्रूट है वो यहाँ पे लिंग के बड़े भाई के लिए लेके आता है और यहाँ पे ये बताता है कि यहाँ पे किंग फैमिली, शिन फैमिली और शियान फैमिली वो जो है लड़ाई करने के लिए आए थे और आपके भाई ने अकेले ही उन तीनों फैमिली के बंदों को हरा दिया। ये सुनने के बाद लिंग का भाई बोलता है कि यहाँ पे लगता है कि मेरा जो भाई है वो जो है कुछ ज्यादा ही ताकतवर हो गया है। तभी नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि यहाँ पे एक ग्रुप जा रहा होता है होली फायर को ढूंढने के लिए और इसमें जो लड़की होती है वो भी होली फायर को ढूंढ रही होती है ताकि वो अपनी माँ को यहाँ पे जो है ठीक कर सके। अब दोस्तों यहीं पे ये वीडियो खत्म होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज नीचे कमेंट कीजिएगा, जैसे ही कमेंट करोगे वैसे ही अगला पार्ट आ जाएगा, तो प्लीज़ फोर्टी कमेंट कर दीजिएगा। मिलता हूँ अगली वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।